नमस्कार, मैं हूँ विस्मय अलंकार। व्यवस्था की चोट अगर कोई साहित्यकार करने लगे तो समझ जाइए कि स्थिति बहुत अनुकूल नहीं है, क्योंकि साहित्यकार बहुत देर के बाद और बहुत ज़बरदस्त चोट करता है। Hazaribagh में यही हुआ है। यहाँ के सांसद हैं जयंत सिन्हा और एक पोस्ट हुई, बहुत बेहतरीन कटाक्ष किया सुबोध सिंह शिवगीत जी हैं। ये साहित्यकार हैं, सामाजिक आदमी हैं और बड़ा ही बेहतर तरीके से कटाक्ष करते हैं, चोट करते हैं व्यवस्था जब कहीं ख़राब होती है। अब सांसद के लिए भी ये हुआ तो आखिर क्यों हुआ? हमारे साथ हैं और सीधे उनसे ही पूछते हैं। सर, दर्द में साहित्यकार है और क्यों है, आखिर कहा क्या है आपने?
विस्मय जी, बहुत बहुत आभार। मुझको जो लिखना था सो तो मैं कल लिख दिया। सच्चाई है कि मैं शिक्षक हूँ, साहित्य से जुड़ा हूँ, संघ से जुड़ा हूँ और सामाजिक हूँ। ये चारों दायित्व जो मेरी कृति है, उसी कृतित्व से मेरे व्यक्तित्व का निर्माण होता है और ये चारों का ईमानदार प्रयास यही है कि समाज को हम मशाल दिखाएं। ऐसा ही मशाल मैंने 2004 में भी दिखाया था, जब माननीय सांसद के पिताजी यहाँ के सांसद थे और शाइनिंग इंडिया और कॉर्पोरेट बॉम्बिंग का ज़माना था, तब मैं भी प्रथम आदमी था जब मैं रिएक्ट किया था और आज वही रिएक्शन की स्थिति पुनः आ गया हूँ। इसलिए कि
हुआ क्या है, मामला क्या था और रिएक्शन क्या था?
आ, मामला ये है कि अपने दरबारियों से जब कभी कोई राजा घिरा है, चाहे जनप्रतिनिधि क्यों न हो, दरबारी किसी के नहीं होते हैं, वो बड़े-बड़े राजे राजवाड़ों को खा गए।
पहले ये
वर्तमान सांसद भी अपने निर्धारित दरबारियों के पीछे इतने दब गए हैं कि अभी विनोबा भावे विश्वविद्यालय में एक सिंडिकेट सदस्य का मनोनयन नयन होना था। विगत चार बार से Hazaribagh में संघ और भाजपा से जुड़े सैकड़ों बुद्धिजीवी, शिक्षक, प्रोफेसर, नेता, कार्यकर्ता जुड़े हैं। गवर्नर नॉमिनी कोई भी बन सकता है, मगर चार बार से सुरेंद्र सिन्हा, उनके आसपास दिन रात घूमने वाले, कभी रजिस्ट्रार बनना है तो बंसी रुखैयार, कभी अभय कुमार सिन्हा और अभी पुनः सुरेंद्र सिन्हा। बोलिए, जो सांसद प्रतिनिधि है उसको आप कहिए वार्ड कमिश्नर बन जाओ, विनोबा भावे विश्वविद्यालय का सिंडिकेट सदस्य उनको बनाया जाने जो सांसद प्रतिनिधि है, मेरे अंदर के आदमी को उबाल दिया। सच्चाई है कि हम लोग कोई पद नहीं चाहते, मगर हमारे संगठन से जुड़े सैकड़ों लोग, doctor T K Shukla, J D Dubey, Pradeep Kumar, Pradeep Prasad, K P Sharma, Jadunath Pandey, अनगिनत शिक्षक हैं, किसी को भी ये पद दिया जा सकता था, मगर जो सांसद प्रतिनिधि है, जो चार बार सिंडिकेट रहा, वही सिंडिकेट सदस्य बने। तो हम लोग क्या आ, सिर्फ दूध देने वाले भाजपाई हैं?
दूध पीने वाले भाजपाई कोई और, हम लोग सिर्फ खून देने वाले भाजपाई हैं। तो ये एक रिएक्शन था जिसको मैंने कल लिखा है।
अच्छा, ये क्या क्या ये जो चयन है या जो मनोनयन है, ये तो निश्चित है कि सांसद अपने हिसाब से ही करते होंगे या वही कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं हो।
भाई, इस सांसद को सांसद बनाने के लिए जब हम समाज में जाते हैं तो हम कहते हैं कि हिंदू शोधरा सर्वे, हम राम के लिए वोट मांगने आए हैं, तो राम के चरित्र का भी पालन करना होगा। राम चित्र का नाम नहीं, चरित्र का नाम है। कृष्ण किसी कैलेंडर का नाम, नाम नहीं, कैरेक्टर का नाम है। हम राम का चरित्र तभी रखेंगे जब एक सबरी को भी हम समान अधिकार देंगे। आज साहब आप अपने आसपास वालों को पद देते जाइएगा और बाकी जब वोट मांगने के लिए हम संघ के या भाजपा के लोग जाते हैं तो पूरे समाज के पास जाते हैं, तो समाज हमसे प्रश्न करता है। साहित्यकार के रूप में, शिक्षक के रूप में हमारे शिक्षक और अन्य समाज के लोग पूछते हैं कि भाई आप लोग तो वोट मांगने आते हैं इनके लिए, मगर ये कोरोना काल में थे कहाँ, कभी देखा इनको? तो ये अपने दरबारियों के द्वारा यह कहकर कि Hazaribagh के आप जन जन के नेता हैं, ये लौट जाते हैं। ये लोग बड़े बड़े विश्वविद्यालयों में पढ़े हैं, बड़े परिवार के लोग हैं। इनको मैं प्रेमचंद की भाषा में समझाया हूँ। जब हमको लोगों ने कहा कि ईमान के डर से बिगाड़ की बात नहीं कहोगे सुबोध, वो
तो लगता नहीं है कि ईमान की बात पे बिगाड़ हो जाएगा, तो खुला बिगुल है।
बिगाड़ अगर वो पढ़ेंगे तो महसूस करेंगे कि सुबोध सिंह उनका अभिन्न मित्र था, है और रहेगा। सुधार करेंगे तो राम राज्य की कल्पना साकार होगी और सुधार नहीं करेंगे तो मैंने लिख दिया है कृष्ण राज्य अर्थात महाभारत की स्थिति बनेगी। मैं शिक्षक हूँ, मैं संघी हूँ, मैं भीष्म पितामह की तरह चुप रहने वाला नहीं हूँ। भीष्म पितामह चुप रहा था इसलिए महाभारत हुआ था। आज हमारे Hazaribagh संसदीय क्षेत्र के जो बुद्धिजीवी हैं, प्रबुद्ध जन हैं, उनके हक, उनके मान अपमान पर चोट हुआ है। मैं यहाँ इसलिए खड़ा हुआ हूँ ताकि कोई महाभारत फिर से Hazaribagh में न हो। मैं उनका शुभ चिंतक हूँ, मैं संगठन और समाज का शुभ चिंतक हूँ, न कि
अच्छा, यहाँ तक तो हो गया, अब तो गलती हो गई, गला कट गया। अब बताइए ये डैमेज कंट्रोल कैसे होता है, क्या संदेश हुआ, कैसे डैमेज कंट्रोल होगी?
देखिए, बात साफ है कि आज जो सुविधाजीवी लोग उनके आसपास हैं वो द्रोणाचार्य हो सकते हैं। उनके पढ़ाए हुए सौ शिष्य कौरव हो जाते हैं और पांच ही पांडव होते हैं। और मैं उस द्रोणाचार्य की परंपरा का शिक्षक नहीं हूँ, न साहित्यकार। मैं गुरु संदीपनी की परंपरा का आदमी हूँ। मैं कृष्ण पैदा करना जानता हूँ। अगर सही से सारे समाज को सम्मान मिला, जिस तरह जमीन पर जुड़कर इनको काम करना चाहिए, हर जाति समाज के लोगों को, राम भक्तों को समान अधिकार देना चाहिए, तब इनके लिए हम सब जीवित हैं। क्योंकि समाज में ये रोज नहीं जाते, रोज मैं जाता हूँ, चौबीसों घंटा सातों दिन समाज में भीख मांगते हैं, वोट मांगते हैं। हम और अगर समाज की अपेक्षाएं पूरी नहीं होंगी तो युद्ध की स्थिति बनती है, जिसके लिए गुनाहगार हम नहीं होंगे, वो होंगे, और वो भी नहीं होंगे, उनके दरबारी होंगे। क्योंकि सांसद महोदय बड़े परिवार के हैं, मखमलों पर चलने वाले हैं, विदेशी विश्वविद्यालयों में पढ़े हैं, Hazaribagh के भूगोल से वाकिफ नहीं हैं। उनको भूगोल तो उनके कोर्टियर्स समझाएंगे, दरबारी समझाएंगे तो गलत होगा। उनको ज़मीन पर उतरना होगा और हम आप जैसे शुभचिंतकों के साथ चलना होगा। चूँकि हम राम की पार्टी के आदमी हैं तो राम बंदर और भालू की सेना बनाना जानता है, भाई भरत से मिस कॉल करके और राजा जनक से कोई सेना मंगा कर नहीं चलता है। इसलिए उनको राम का पार्टी है तो राम का स्वरूप धारण करना होगा, कैरेक्टर में आना होगा। कैलेंडर से देश नहीं चलेगा, संसदीय क्षेत्र नहीं चलेगा।
देख लीजिए, ये ये इतनी साफ गोई से कोई साहित्य का आदमी ही अपनी बातों को रख सकता है। सारी बातें, दिल के अंदर का दर्द, समाज का दर्द सभी व्यक्त हुआ। अब ये सारी चीज़ें जाती हैं यहाँ के सांसद जयंत सिन्हा जी पर कि वो इसको कैसे लेते हैं, क्योंकि छोटी बात नहीं है। साहित्यकार जब बोलता है तो समझिए समाज बोल रहा है, देश बोल रहा है।
बाकी सब facebook पर है ही।
न्यूज अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को subscribe करें। आप हमें facebook और Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं। बने रहे lagatar डॉट इन के साथ।